Hello friends and welcome back to my channel. मैं हूं श्वेता और फ्रेंड्स आज मैं लेके आई हूं Restaurant style palak paneer की रेसिपी। बिल्कुल सिंपल तरीके से हम बनाने वाले हैं, बट ये बहुत ही ज़्यादा रिच एंड क्रीमी बनता है और बनाना भी बहुत ज़्यादा आसान है। तो चलिए फ्रेंड्स लेट्स गेट स्टार्टेड। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम तीन से चार मिनट पालक को बॉईल करेंगे। तो इस तरह से मैंने पालक लिया था, अच्छे से वॉश करके इसे थोड़ा सा रफली चॉप कर लिया था, जो रूट्स है वो निकाल दिया था, सॉफ्ट स्टेम और जो लीव्स होते हैं उसे ही मैंने लिया है। और इसे तीन से चार मिनट बॉईल करने के बाद मैंने इसका सारा गर्म पानी है जो निकाल दिया था इस तरह से स्ट्रेनर में, और इसे ठंडा पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है ताकि ये ओवर कुक ना हो जाए और इसका जो ग्रीन कलर है इसी तरह से मेंटेन रहे। और इसे अच्छे से पीस कर बिल्कुल फाइन प्यूरे कर लेना है। तो, तो ये अराउंड वन बोल के बराबर हमारा जो पालक प्यूरे है। तो मैंने एक पैन में दो टेबलस्पून के बराबर ऑयल ऐड किया है और इसे गर्म होने देते हैं। वन टीस्पून इसमें जीरा डाल के थर्टी सेकेंड्स कुक कर लेना है। अब मैं इसमें डालूंगी बारीक कटा हुआ प्याज, और ये मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं, उसे इस तरह से बिल्कुल बारीक चॉप करना है। और इसे हम साथ में ऐड कर लेंगे आधा इंच का टुकड़ा जिंजर का यानी अदरक, और तीन से चार मैंने लहसुन को भी बारीक कट कर लिया है, उसे ऐड कर लेते हैं। अब इसे हम मीडियम फ्लेम पर भून लेते हैं जब तक ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी वन फोर टेबल स्पून के बराबर हल्दी पाउडर, साथ में हाफ टेबल स्पून के बराबर रेड चिली पाउडर और वन टेबल स्पून मैंने डाला है कोरिएंडर पाउडर यानी धनिया पाउडर। और साथ में इसमें ऐड कर लेंगे एक बोल के बराबर टोमेटो प्यूरे। तो बारीक कर लिया था मैंने, बिल्कुल अच्छे से ग्राइंड कर लिया था दो टमाटर को, तो एक बोल के बराबर है। और इसे मिक्स करके मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और इसका मसाला हम पका लेंगे। तो फ्रेंड्स मैंने इसमें छोटा वन फोर्थ बोल के बराबर पानी ऐड किया है और साथ में मैं इसमें ऐड करूँगी मलाई। जो घी निकालने के लिए हम मलाई लेते हैं, जो फ्रिज में रख देते हैं, अच्छे से सेट हो जाता है, वही मलाई मैं ऐड करूँगी। ये अराउंड वन टेबल स्पून के बराबर है। और मसाले के साथ हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक ऑयल सेपरेट ना हो जाए। टू टू थ्री मिनट्स में अच्छे से ऑयल सेपरेट हो जाता है। और जो रखा हुआ जो मलाई है फ्रिज में उसी का यूज़ करेंगे। जो फ्रेश मलाई आपको दूध में से निकाल के जो बनता है उसे नहीं लेना है, वरना आपकी ग्रेवी बिल्कुल ख़राब हो जाती है, फटी फटी सी हो जाती है। तो फ्रिज में रख दीजिए मलाई को निकाल के, वो अच्छे से जम जाता है। एक दो दिन के बाद उसका यूज़ करेंगे तो बहुत अच्छी से आप देख सकते हो ग्रेवी बनाए। तो इस तरह से ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी पालक प्यूरे।
और इसमें अच्छे से मिक्स करके हम इसमें एडजस्ट करेंगे पानी को। तो दो बोल के बराबर मैंने पानी ऐड किया है। तो ये थोड़ा सा मुझे थिक लग रहा था तो अराउंड दो बोल के बराबर पानी ऐड करना है। ये पकेगा भी तो थोड़ा सा रिड्यूस होगा। और साथ में हम इसमें ऐड करने वाले हैं पनीर। तो मैंने लिया है 200 ग्राम के बराबर पनीर लिया है। आप चाहे तो छोटा बड़ा जैसा भी साइज़ काट सकते हैं पनीर के क्यूब्स को। नमक ऐड करना है स्वाद अनुसार। मैंने इसमें डाला है वन टीस्पून के बराबर नमक और साथ में वन फोर टीस्पून के बराबर इसमें garam masala ऐड कर लेते हैं और इसे मिक्स करके इसे ढक कर रख देंगे पकने के लिए मीडियम टू स्लो फ्लेम पर। और बीच में एक दो बार हम चला भी लेंगे ताकि ये पैन में चिपक ना जाए, लग नहीं जाए, वरना आपका जो पनीर का मसाला है वो जल भी सकता है। तो अच्छे से हम इसे कुक करेंगे फाइव टू सेवन मिनट्स के लिए, तब तक ये थिक भी हो जाएगा। तो मैंने ढक कर इसे रख दिया है पकने को। तो ये पक चुका है और थिक हो गई है ग्रेवी और इसे हम डिश आउट कर लेते हैं। एंजॉय कीजिए विथ पूरी पराठा, रोटी, naan के साथ। बहुत ज़्यादा ये टेस्टी बनता है। सिंपल और इजी सी रेसिपी है। तो आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आए। तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe भी कर लीजिएगा। इसी तरह से मिलते हैं कोई इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए टाटा एंड बाय बाय।